नमस्कार दोस्तों, competition Community के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म में आपका स्वागत है। FTR वीडियो सीरीज में भारत के भूगोल के प्रश्नों के संग्रह के साथ मैं हूं आकाश सिंह। यह वीडियो हमारे इस सीरीज का छठवां और अंतिम वीडियो होगा। अभी तक के ज्योग्राफी के जितने भी वीडियो हमने डिस्कस किए उसमें यह ध्यान रखा गया कि परीक्षा के पैटर्न और महत्वपूर्ण टॉपिक से आपको अवगत करा दिया जाए। आशा करते हैं कि हमारे इस उद्देश्य का पूर्ति हुई होगी और आपको इससे कुछ लाभ जरूर तो मिला होगा। बहुत सारे प्रश्नों पर, उसकी व्याख्या पर, उसके कथनों पर, उसके सही ऑप्शन के चयन पर कुछ सराहनीय न्यूनतम त्रुटि से इनकार नहीं किया जा सकता, लेकिन हमने ये पूरी कोशिश की कि सभी प्रश्नों को इस तरीके से डील किया जाए जिससे अधिकतम से अधिकतम लाभ आप तक सुनिश्चित हो। तो चलिए इस वीडियो की शुरुआत करते हैं हम सबसे पहले प्रश्न से। सबसे पहला प्रश्न कहता है, सुमेलित कीजिए, मैच द फॉलोइंग। एक तरफ में जो सूची है वो सूची जलमार्ग पर है और दूसरे तरफ जो सूची है वो स्थान से है कि जिस स्थान से यह जलमार्ग बहती है। तो चलिए हम देखते हैं कि स्थान कौन-कौन से हैं। तो हल्दिया से इलाहाबाद, डुबरी से सदिया, जो तीसरा पॉइंट है वह है कोल्लम से कोट्टापुरम और चौथा है काकीनाडा से पुदुचेरी। तो चलिए इस प्रश्न पर जाने से पहले कुछ जानकारी हम देख लें। दिए गए मानचित्र पर आप देख रहे होंगे कि राष्ट्रीय जलमार्ग के दर्शाए गए हैं। यह जलमार्ग कहां से कहां तक प्रभावित हो रहे हैं यह भी दिखाया गया है। तो अगर हम राष्ट्रीय जलमार्ग संख्या एक पर बात करें तो यह गंगा नदी पर आपको देखने को मिलेगा और हल्दिया से लेकर इलाहाबाद तक आप इसे देखेंगे। साथ ही इसकी अगर लंबाई की अगर आप बात करें तो सबसे लंबा यह राष्ट्रीय जलमार्ग बनेगा जिसकी लंबाई होगी 1620 किलोमीटर। जिन राज्यों से ये होकर गुजरेगा वह राज्य आएंगे उत्तर प्रदेश, बिहार, झारखंड और पश्चिम बंगाल। ठीक उसी प्रकार अगर आप राष्ट्रीय जलमार्ग संख्या दो को देखें तो यह दिखेगा आपको ब्रह्मपुत्र नदी पर और इसकी कुल लंबाई आपको आठ सौ इक्यानवे किलोमीटर देखी जा रही होगी आपके द्वारा। और जिन राज्यों से होकर यह गुजरेगा वह राज्य होंगे आसाम, पश्चिम बंगाल, अरुणाचल प्रदेश और मेघालय। जब आप राष्ट्रीय जलमार्ग संख्या तीन देखें तो यह आपको केरल पर दिखेगा कोल्लम से कोट्टापुरम तक और इसकी लंबाई होगी 205 किलोमीटर। और अगर आप देखें संख्या चार को तो यह आपको दिखेगा काकीनाडा से पुदुचेरी तक और यह आपको प्रभावित होता हुआ दिखेगा गोदावरी कृष्णा नहर पर। और साथ ही ये जिन राज्यों पर अपनी सेवाएं देगा वह राज्य होंगे आंध्र प्रदेश, तमिलनाडु और पुदुचेरी का केंद्र शासित प्रदेश। जब हम संख्या पाँच देखें तो यहाँ पर आपको दिख रहा होगा कि यह ब्राह्मणी नदी डेल्टा पर स्थित है और यह आप इसकी लंबाई देखेंगे पाँच सौ अट्ठासी किलोमीटर और जिन राज्यों को ये अपनी सेवाएं देगा वह होगा ओडिशा और पश्चिम बंगाल। और जब संख्या छः को आप देखें तो ये बराक नदी पर आपको दिखेगा एक सौ इक्कीस किलोमीटर। तो चलिए इस प्रकार से हमने वो छह राष्ट्रीय जल मार्गों के बारे में जानकारी देख ली और इन्हीं जानकारी के आधार पर विभिन्न प्रकार के प्रश्नों पर हम चर्चा करें जो पैटर्न CGPSC या फिर अन्य राज्यों के पीसीएस यहाँ पर अप्लाई करते हैं। तो चलिए अगर हम देखें तो इस प्रश्न का जो सही उत्तर दिखेगा, जैसे नेशनल वाटरवे एक संख्या वन, तो यह हल्दिया से इलाहाबाद, मतलब कि हमारा ऑप्शन ए और ऑप्शन सी में से कोई एक सही ऑप्शन हो सकता है। जब हम बी पर जाए नेशनल वाटरवे टू या डुबरी से सदिया तक हमने देखा इसे, तो इस प्रकार से सही ऑप्शन के रूप में हम ऑप्शन ए को देख पा रहे हैं और इसका सही आंसर हो जाता है ऑप्शन ए। इस जानकारी के आधार पर ही अब हम हमारे दूसरे प्रश्न पर चलते हैं। प्रश्न कहता है राष्ट्रीय जल मार्गों को लंबाई के आधार पर अवरोही क्रम में सही कूट चुने, मतलब कि डिसेंडिंग ऑर्डर पर, लंबाइयों के आधार पर। तो जैसा कि मैंने आपको बताया कि सबसे लंबा राष्ट्रीय जलमार्ग संख्या एक है जो गंगा नदी पर स्थित है। तो इस आधार पर अगर आप देखें तो दिए गए ऑप्शन पर सभी कथनों पर या फिर सभी ऑप्शन पर हमें पहला ऑप्शन नेशनल वाटरवे वन ही दिखता है। फिर हमारे सामने जो अन्य यहाँ पर राष्ट्रीय जलमार्ग हैं वह या तो दो, पाँच और चार हैं, तो जरा इनको भी हम अरेंज कर लें। अरेंज करते समय हम यह देखते हैं कि नेशनल वाटरवे एक जो 1620 किलोमीटर है, फिर जब हम नेशनल वाटरवे फोर पर जाते हैं जो दूसरा बड़ा राष्ट्रीय जलमार्ग है जिसकी लंबाई हमने 1078 किलोमीटर देखी। फिर उसके बाद हम देखते हैं नेशनल वाटरवे टू जो ब्रह्मपुत्र नदी पर है जिसकी लंबाई आठ सौ इक्यानवे किलोमीटर है, और उसके बाद नेशनल वाटरवे पाँच जिसकी लंबाई हमें पाँच सौ अट्ठासी किलोमीटर दिख रही है। और यह क्रम हमें बड़े से छोटे का हमें सही ऑप्शन पर मिलता है ऑप्शन सी। तो इस प्रकार से इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाता है ऑप्शन सी। चलिए इसी जानकारी के आधार पर एक दूसरे पैटर्न पर भी प्रश्न देख लेते हैं, सुमेलित कीजिए। तो जैसा कि हमने सबसे पहला क्वेश्चन देखा था वहां पर हमने स्थानों के बारे में क्वेश्चन सॉल्व किया, दूसरे प्रश्न में हमने लंबाई के आधार पर किया, और तीसरे प्रश्न पर हम नदी के आधार पर देखेंगे कि किन विशेष नदियों से कौन सा विशेष राष्ट्रीय जलमार्ग हमें बहता हुआ या गुजरता हुआ दिखेगा। तो इस आधार पर अगर आप देखें जलमार्ग दिए गए हैं सूची एक पर और सूची दो पर दिए गए हैं नदी। तो देखिए नेशनल वाटरवे एक जैसा मैंने बताया गंगा नदी पर है, तो हम यह जान गए कि ए का टू यहाँ पर होना चाहिए सही ऑप्शन पर, और यह हमको मिलता है सीधे ऑप्शन डी पर। तो आप सिर्फ इस जानकारी के आधार पर ही सही ऑप्शन का चयन कर सकते हैं। तो कई बार ऑप्शन तक जाने के लिए ज़रूरी नहीं कि दिए गए सारे कथन और सारे पॉइंट्स की जानकारी आप पर हो, आप किसी एक जानकारी के आधार पर ही अगर थोड़े लॉजिकल तरीके से ऑप्शन देखें तो आप सही ऑप्शन तक आसानी से पहुंच सकते हैं। तो चलिए हम देखते हैं कि बी नेशनल वाटरवे टू यह हमको देखने को मिलेगा ब्रह्मपुत्रा पर, और जब नेशनल वाटरवे फोर की हम बात करें तो यह गोदावरी कृष्णा नहर पर आपको देखने को मिलेगा, और नेशनल वाटर सिक्स यह बराक नदी पर आपको देखने को मिलेगा। तो इस आधार पर, इस जानकारी के आधार पर सही ऑप्शन के रूप में हमें दिखता है ऑप्शन डी।
तो चलिए इस तरीके से हमने इन तीन प्रश्नों के आधार पर हमने लगभग जलमार्ग संबंधित प्रश्नों के पैटर्न की जानकारी देख ली। तो परिवहन के दूसरे क्रम पर अब हम देखेंगे राष्ट्रीय राजमार्ग संबंधित प्रश्न, नेशनल हाईवे पर। तो चलिए प्रश्न देखते हैं। प्रश्न कहता है, भारत का सबसे लंबा राजमार्ग कौन सा है? Longest national highway of India. तो यहाँ पर चार ऑप्शन दिए गए हैं। तो चलिए इनकी लंबाई देख लेते हैं और कुछ और भी जानकारी देखने के बाद हम सही उत्तर का चयन करेंगे। तो सबसे पहला ऑप्शन की अगर आप बात करें नेशनल हाईवे 15, तो नेशनल हाईवे 15 की जब आप लंबाई की बात करें तो यह 665 किलोमीटर के आसपास इसकी कुल लंबाई है। और ये कहाँ से कहाँ तक फैला हुआ है तो ये आपको उत्तर पूर्वी के राज्यों पर अर्थात असम से लेकर अरुणाचल प्रदेश तक आपको देखने को मिलेगा। जब आप पहले ऑप्शन के बारे में जान गए तो दूसरे ऑप्शन के बारे में अगर हम पहुंचे तो नेशनल हाईवे 2 की अगर आप जानकारी देखें तो यह 1325.65 किलोमीटर तक विस्तृत दिखेगा और जिन राज्यों से यह गुजरेगा वह हो जाएगा असम से चलकर मिजोरम तक इसका विस्तार आपको देखने को मिलेगा। ठीक उसी प्रकार से अगर आप तीसरे ऑप्शन पर चलें नेशनल हाईवे नंबर 7, तो इसकी लंबाई आपको दिखेगी 848 किलोमीटर, यह हरियाणा से आपको गुजरता हुआ दिखेगा। और अगर आप सबसे अंतिम ऑप्शन पर जाएं एन एच फोर्टी फोर, तो इसकी लंबाई आपको मिलेगी 3745 किलोमीटर और यह हमारे उत्तर से दक्षिण तक फैला हुआ है, अर्थात श्रीनगर से कन्याकुमारी तक इसका विस्तार दिखेगा। और हमारा इस प्रकार से सही ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन डी। ध्यान रखिएगा कि पहले नेशनल हाईवे 7 सबसे लंबा हुआ करता था, लेकिन इन राष्ट्रीय राजमार्गों का नामकरण पुनः किया गया है और इस तत्कालिक या वर्तमान स्थिति में सबसे लंबा नेशनल हाईवे हो चुका है एन एच फोर्टी फोर, तीन हजार सात सौ पैंतालीस किलोमीटर। तो चलिए अब हम आते हैं दूसरे प्रश्न पर। दूसरा प्रश्न कहता है एन एच फोर्टी फोर का विस्तार है। तो देखिए एन एच फोर्टी फोर पर हमने ये जानकारी देखी और इसी जानकारी के आधार पर हमको हमारा सही ऑप्शन सी मिल जाता है। तो इस दोनों ही प्रश्नों के आधार पर आपको मैं क्या बताना चाह रहा हूं कि पहले तो यही आप जानकारी कर लें कि कुछ शुरू के 4-5 क्रमवार लंबे राजमार्गों के आप नाम, उनकी संख्या, उनके किलोमीटर और किन क्षेत्रों से इनका विस्तार देखने को मिलता है यह आप जान लें और उस आधार पर आप फिर इससे संबंधित जितने भी प्रश्न होंगे सॉल्व कर लेंगे। तो ध्यान रखिएगा सारे राष्ट्रीय राजमार्गों को आपको नहीं स्मरण करना है, सिर्फ शुरू के 6-7 राष्ट्रीय राजमार्ग पर्याप्त हैं। और क्योंकि आप छत्तीसगढ़ राज्य से हैं तो रा-, छत्तीसगढ़ राज्य से जो भी राजमार्ग गुजरते हैं उसकी जानकारी आपके पास होना मुझे नहीं लगता कि इसे बताने की आवश्यकता होगी। तो चलिए अब हम आते हैं हमारे अगले प्रश्न पर। तो चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। प्रश्न है सुमेलित कीजिए, मैच द फॉलोइंग. एक तरफ सूची में राजमार्गों के नाम दर्शाए गए हैं और दूसरे तरफ इन राजमार्गों के यहाँ पर लंबाई दी गई है। तो चलिए हम कुछ जानकारी देख लें इन राजमार्गों के आधार पर और फिर उसके बाद सही ऑप्शन तक पहुंचते हैं।
तो सबसे पहले आप देख रहे होंगे नेशनल हाईवे 44। अगर इसकी लंबाई की बात करें तो इसकी लंबाई 3745 किलोमीटर तक है और ये कहाँ तक विस्तृत है तो इसके बारे में मैंने आपको बता दिया कि जम्मू एंड कश्मीर के श्रीनगर से लेकर यह कन्याकुमारी तक आपको दिखेगा। चलिए, तो ये हो गया हमारे पहले नेशनल हाईवे के बारे में जानकारी। अब हम आते हैं, अब आपको ये भी पता है कि ये सबसे लंबा राष्ट्रीय राजमार्ग है, तो इसके क्रम पर जो दूसरा राजमार्ग है वो सेकंड लॉन्गेस्ट नेशनल हाईवे होगा और वह होगा नेशनल हाईवे 27। इसकी अगर लंबाई अगर आप देखें तो 3507 किलोमीटर है और ये कहाँ से कहाँ तक फैला हुआ है तो गुजरात राज्य के पोरबंदर से यह असम के आपको सिलचर तक फैला हुआ दिखेगा। और अगर आप तीसरे ऑप्शन की बात करें, देखिए गुजरात से असम मतलब पश्चिम से पूर्व राज्यों तक ये इसकी विस्तार आप देख रहे होंगे। अब हम आते हैं हमारे अगले नेशनल हाईवे पर और वह है नेशनल हाईवे 48 और इसकी अगर लंबाई की बात करें तो यह है 2807 किलोमीटर। और किन क्षेत्रों से यह गुजर रहा है तो यह हम देखेंगे कि दिल्ली से यह चेन्नई तमिलनाडु तक आपको दिखेगा। और फिर उसके बाद जब अंतिम राष्ट्रीय राजमार्ग की बात करें नेशनल हाईवे 52, तो इसके बारे में लंबाई अगर आप देखें तो इसकी लंबाई आपको 2317 किलोमीटर दिखेगा और इसका फैलाव आपको पंजाब के संगरूर से लेकर कर्नाटक के अंकोला शहर तक देखने को मिलेगा। तो इस जानकारी के आधार पर सही ऑप्शन मिलता है हमें ऑप्शन बी। चलिए अब हम आते हैं हमारे अगले प्रश्न पर। अगला प्रश्न कहता है राष्ट्रीय राजमार्गों की अधिकतम लंबाई किस राज्य में? तो देखिए यहाँ पर आपको चार ऑप्शन दिए गए हैं और ये चार ऑप्शन पर हमें वह राज्य चुनना है जहाँ पर सबसे लंबे राष्ट्रीय राजमार्ग हमको देखने को मिलते हैं। तो इसकी जानकारी के लिए National Highway Authority of India के द्वारा जारी 31 मार्च 2019 को कुछ आंकड़े किए गए और इन आंकड़ों के आधार पर अगर देखा जाए तो महाराष्ट्र में सत्रह हजार सात सौ संतावन किलोमीटर के हमें नेशनल हाईवे की लेंथ देखने को मिलती है। और जब इस क्रम को आगे बढ़ाएं तो दूसरे रैंक पर हमें उत्तर प्रदेश दिखता है जिसकी ग्यारह हजार सात सौ सैंतीस किलोमीटर देखने को मिलेगा नेशनल हाईवे की लंबाई। जब तीसरे पर हम पहुंचेंगे तो यह मिलेगा राजस्थान पर और दस हजार तीन सौ बयालीस किलोमीटर के लंबाई दिखेगी। और जब चौथे पर पहुंचेंगे तब यह दिखेगा मध्य प्रदेश और यह आठ हजार सात सौ बहत्तर किलोमीटर की लंबाई देखने को मिलेगा। तो दिए गए ऑप्शन इन्हीं के क्रम पर आप देख रहे होंगे। तो यह जो दिया गया ऑप्शन है उसमें सबसे पहला ऑप्शन ही हमारा सही होगा महाराष्ट्र, और बाकी के जो नीचे के राज्य लिखे गए हैं ये इन क्रम को आगे बढ़ा रहा है। तो आप इन क्रम को भी याद रख के इस प्रश्न के सहारे आप जा सकते हैं सही उत्तर तक।
चलिए अब राष्ट्रीय राजमार्गों पर आधारित भी प्रश्न हमने देख लिए। अब कुछ प्रश्न हम बंदरगाह आधारित भी देख लेते हैं ताकि परिवहन का एक बहुत महत्वपूर्ण हिस्सा भी हम कवर कर लें। अगला प्रश्न कहता है, सूची एक को सूची दो से सुमेलित कीजिए। सूची एक में बंदरगाह दिए गए हैं और सूची दो में राज्य दिए गए हैं और हमें इन्हें मैच करना है कि कौन सा बंदरगाह किस राज्य में स्थित है। तो चलिए हम देखते हैं। जब बात करें पहले बंदरगाह के, मार्मागोवा, यह हमारे भारत के पश्चिमी तट पर स्थित राज्य गोवा पर देखने को मिलेगा। एन्नोर हमें देखने को मिलेगा तमिलनाडु पर, पारादीप दिखेगा उड़ीसा पर और कांडला देखने को मिलेगा गुजरात पर। तो इस प्रकार से यह प्रश्न खत्म हुआ। हम आते हैं अब हमारे अगले प्रश्न पर। चलिए अब हम आते हैं, भारत का सबसे बड़ा बंदरगाह है तो इसका सही उत्तर हो जाएगा मुंबई में। तमिलनाडु पर जो स्थित है वो दूसरा सबसे बड़ा बंदरगाह बनाया गया है। और जब हम देखते हैं हमारा अंतिम प्रश्न, यह प्रश्न कहता है भारत का सर्वाधिक गहराई वाला बंदरगाह है। तो देखिए पारादीप बंदरगाह को जब देखें तो इसकी गहराई 17.1 मीटर देखी गई है और यह भारत देश का सबसे गहरा बंदरगाह कहा जाता है इसे। तो इस आधार पर हमारे इस परिवहन संबंधित प्रश्नों के पैटर्न पर हमने कुछ क्वेश्चन देखे। हम आगे भी मिलते रहेंगे छत्तीसगढ़ के आर्थिक सर्वेक्षण और भारत की अर्थव्यवस्था आधारित प्रश्नों के साथ। तो चलिए हम यह उम्मीद करते हैं कि अभी तक जो ज्योग्राफी की वीडियो सीरीज चली उससे आपको कुछ लाभ आपकी परीक्षा के लिए मिला तो ज़रूर होगा। धन्यवाद।
CGPSC की संपूर्ण तैयारी के लिए Competition Community के YouTube चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और डेली अपडेट्स के लिए बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें।